हेलो दोस्तों अगर आप अपने फॉन से भाई इस थीम स्टोर को हटाना चाहते हैं तो कैसे हटा सकते हैं आज की वीडियो में यही आपको बताएंगे वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ना भाई देखो होता क्या ह सब्सक्राइब करें देखो नहीं अब को बताएं आज की वीडियो मापको बताल्य करके लाइता- तो इसको delete ना करके भी हम यहां से हटा सकते हैं, आपके phone से हट जाए, gap हो जाए, दिखेगी नहीं, तो कैसे कर सकते हैं, वह यह आज की video आपको बताएंगे, ठीक है, अब आपको देखो जाने के लिए, setting से उपपर जाना होगा, setting जाने के बाद इसमें भाई, आपको apps वाल option देख लेना होगा, ठीक है, यह apps लिखा हुआ है, इस तरीके सा आपके phone में भी दिखेगा, इसके उपर आपको click कर देना है, click करने के बाद भाई, आपको यहाँ पर app management दिख जाएगा, सबसे उपर देखो यह वाला, इसके उपर click कर देना, click करके अब यहाँ पर भाई, आ हमारे यहाँ पर कहाँ पर है, तो यहाँ पर देखें, अब थोड़ा अराम से देखना होगा, क्योंकि भाई वह आपको से छोटा-छोटा होता है, तो यहाँ पर लिखते क्या है, लिखने के वाला अलग होता है, पहले आप भी ढून लेना, लिखने के चक्कर में क्यों चुका है न ही रहे यहां पर आपको इसके ओपर किलिक करना किकर के बाई देको यहां पर आपको नने इंस्टॉल का नहीं पर यह मिल जा था कि द्दम को भी आपने फॉन लगा रहा होगा अपना पासवर्ट डाल देना है, पासवर्ट डालते हैं यहां से यह अप, अब देखो मैं आपको दिखाता हूँ, मेरे फॉन से यह अप, गाया वो चुकी है, देखो, आपको कहीं भी यह वाली अप नहीं दिखेगी, तो ऐसे आप अपने फॉन से भाई, इसको हटा सकते हैं,